हेलो एवरीवन, मैं हूं मोनिका और स्वागत है Ramona Kitchen में। आज मैं लाई हूं आपके लिए बचपन से खाते आ रहे सूजी के हलवे की रेसिपी, जो कि हम बना तो लेते हैं लेकिन उसका परफेक्ट रेशो हमें नहीं पता होता है। कभी मीठा कम हो जाता है, कभी ज़्यादा हो जाता है और कभी वो ड्राई हो जाता है। इसलिए आज मैं एकदम स्मूथ टेक्सचर वाला और परफेक्ट मीठे वाला इस हलवे की रेसिपी लेके आई हूँ। तो चलिए हम हलवा बनाना शुरू करते हैं। हमने यहाँ पर एक कढ़ाई ली जिसमें हम डाल देंगे आधा कप घी, और घी जितना डलता है उतना हलवा टेस्टी बनता है, लेकिन हमने यहाँ पर डाला है आधा कप घी और उसमें हम डाल देंगे काजू और बादाम फ्राई करने के लिए। अच्छे से हम इनको फ्राई कर लेंगे और किशमिश को हम डालेंगे बाद में, क्योंकि किशमिश है वो बहुत जल्दी फ्राई हो जाती है। अब हमने इसमें किशमिश डाल दी है। अच्छे से हम इनको फ्राई कर लेंगे। हमारे किशमिश, काजू, बादाम अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसको निकाल लेते हैं और अब हम लेंगे एक कप सूजी। आप नाप किसी भी कटोरी का भी ले सकते हैं और अगर आपके पास इस तरह के कप हैं तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। हमने यहाँ पर एक कप सूजी ली है और उसी रेशो से हम सारी चीज़ें मापेंगे। हमें सूजी की गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से सिकाई कर लेनी है। अगर ये कच्चा रह जाएगा तो हमारा हलवा है वो बिल्कुल भी टेस्टी नहीं बनेगा। ये देखिए हमारी सूजी का कलर है वो चेंज होता जा रहा है और इसी तरह से हम इसको मीडियम फ्लेम पर अच्छे से इसकी सिकाई कर लेंगे। मैं जिस परफेक्ट रेशो से ये हलवा बना रही हूँ उसी तरीके से आप बनाएंगे तो आप जब पहली बार बना रहे हैं तब भी आपसे ये बहुत ही अच्छा बनकर तैयार होगा। हमारी सूजी है उसका कलर चेंज हो रहा है, ये देखिए। थोड़ी देर हम इसकी और सिकाई करेंगे जब तक कि हमारा ये सूजी है वो अच्छे से गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाती है। ये देखिए हमारी सूजी है अच्छे से सिक चुकी है, इसने घी भी छोड़ दिया है। इसका मतलब है हमारी सूजी है वो अच्छे से कुक हो चुकी है। देखिए हमारी सूजी में एक एक दाना है वो अच्छे से सिक चुका है और इसी स्टेज तक आपको इसे सेक लेना है, तभी हमारा हलवा है वो टेस्टी बनेगा, वरना आपको कच्चा लगेगा। अब हम इसमें जिस कटोरी से या फिर जिस कप से हमने यहाँ पर सूजी ली है उसी कप के नाप से हमने यहाँ पर तीन कप पानी है वो गर्म करने के लिए रख दिया था और अब हम इसमें वो पानी डाल देंगे। अगर आप पानी डालना नहीं चाहते हैं तो आप तीन कप दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप इसमें दूध और पानी मिक्स करके तीन कप ऐड कर सकते हैं। हमें लिक्विड है वो तीन कप ही ऐड करना है क्योंकि सूजी में तीन गुना पानी या तीन गुना दूध ही डलता है, यही इसका सही रेशो होता है। अच्छे से हमने इसको पानी को सूजी ने अब्जॉर्ब कर लिया है। ये देखिए हमारी सूजी है कितना अच्छा कलर आया है उसमें, लेकिन उसके लिए हम थोड़ा सा इसमें केसर भी डाल देंगे जिससे इसका फ्लेवर भी अच्छा आएगा और कलर भी अच्छा आ जाएगा। हमने यहाँ पर दूध में भिगोकर केसर रख दी थी, वो इसमें ऐड कर दी है और अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे।
और अब हम इसमें डाल रहे हैं एक कप चीनी। जैसे हमने सूजी एक कप ली है, उसी नाप से हम एक कप चीनी ले लेंगे, जिससे कि हमारा ये रेशो है एकदम परफेक्ट बनेगा। इस रेशो से हमारे हलवे में ना तो मीठा कम होगा और ना ही ज़्यादा होगा। अगर कोई मीठा कम खाना पसंद करते हैं तो आप अपने अकॉर्डिंग चीनी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। चीनी डालने के बाद में हलवा है थोड़ा सा लिक्विड ही हो जाता है, लेकिन हमें इसे अच्छे से चलाते हुए कुक कर लेना है। फ्लेम हमें मीडियम ही रखनी है। ये देखिए हमारी चीनी है अच्छे से कुक हो चुकी है और हलवे का टेक्सचर भी बहुत ही स्मूथ आया है। आपको अभी ये थोड़ा सा पतला लग रहा होगा, लेकिन वो जैसे जैसे ठंडा होगा वैसे उसका टेक्सचर है वो एकदम परफेक्ट हो जाएगा। और अब हमारा हलवा है बनकर तैयार हो गया है। अब हम गार्निश कर देते हैं इलायची और ड्राई फ्रूट से। तो आप अगर इस रेशो से हलवा बनाएंगे तो आपका हलवा कभी नहीं बिगड़ेगा और हमेशा परफेक्ट बनकर तैयार होगा। हमें सिर्फ ध्यान ये रखना है कि हम जब सूजी की सिकाई करते हैं तो हमें उसे एकदम लो फ्लेम पर ही करनी है और पेशेंस ज़रूर रखिएगा, वरना आपका हलवा बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा। और इसी तरह से आप बनाइए और इन्जॉय कीजिए। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट लिख के ज़रूर बताइएगा कि आपने जब हलवा बनाया तो आपके जो हलवा है कैसा बना। तो मिलते हैं हम अगली रेसिपी में। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, जिससे कि मुझे मोटिवेशन मिलता है और पता चलता है कि आपको मेरी रेसिपीज़ है वो पसंद आ रही है। Thanks for watching.